Maharishi Chavan rishi ने जो खोज की है, जिसको कहते हैं Tripti Pranayam, जिसके जीवन में शुष्कता हो, खुशी ना हो, वो ये नया तोहफा सुन जाए। Tripti Pranayam Chavan rishi की खोज है। Pura swas bher le और एक आध बार Gurumantra जप कर ले और जोर से फूंक मार के ashanti, nirasha और sukhepan को ravana कर दे। ऐसे 50 से 100 pranayam करे, 1-2 दिन में ही जीवन में tripti का ahsas होने लगेगा, रूखापन सूखापन भाग जाएगा। सतृप्तो भवति Tripti Pranayam. सारी थकान मिट जाए और आनंद और tripti की अनुभूति हो। जिनके जीवन में अतृप्ति है, ashanti है, उनके लिए तो बड़ी ये बात बड़ी महत्वपूर्ण है। लंबा पहले दाएं बाएं से श्वास लिया छोड़ा, 10-5, बाद में दोनों नथुनों से शुद्ध हवामान में प्राण भरा और Gurumantra एक बार जपा और आनंद आनंद चिंतन किया और फूंक मार के ashanti अतृप्ति को बाहर फेंक दिया। Pura swas भरा और 1-2 baar Gurumantra जपा और फूंक मार के श्वास मुंह से निकाल दिया। ऐसे 50 से 100 बार करो, आपके जीवन में बस उसी समय tripti प्रसन्नता होने लगेगी। कितना बढ़िया तोहफा है। आए है।